Hello everyone, welcome back to my channel. So guys, इस वीडियो में मैं आपको Network Security Group का एक और सिनेरियो बताने वाला हूँ। अगर आपने मेरे लास्ट के वीडियोस नहीं देखे हैं तो मेरी रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ उन वीडियोस को देखिए, और अगर आपने देख चुके हैं तो आप ये एक सिनेरियो मैं आपको बताने वाला हूँ Network Security Group से रिलेटेड। तो मेरा सिनेरियो क्या है कि मेरे पास दो सर्वर है, एक डेटाबेस सर्वर है, एक वेब सर्वर है, और दोनों ही सेम रीजन में हैं और इनके ऊपर अभी Network Security Group मैंने अटैच नहीं किया है। ओके, तो मेरा सिनेरियो क्या रहेगा कि मुझे, मैं एक, अ, दोनों सर्वर पे Network Security Group लगाऊंगा। कहाँ पर? अपने वर्चुअल नेटवर्क के ऊपर, सबनेट के ऊपर मैं, अ, Network Security Group लगाऊंगा। ऑब्वियसली सबनेट के ऊपर लगाऊंगा तो दोनों के दोनों सर्वर पे मेरा Network Security Group लग जाएगा। ओके, अब बाय डिफ़ॉल्ट जब Network Security Group क्रिएट होता है तो मैंने बताया कि, कि बाय डिफ़ॉल्ट आपका जो है उसमें सिर्फ तीन बेसिक ही रूल्स रहते हैं और उसमें बाय डिफ़ॉल्ट इंटरनेट अलाउ रहता है, यानी कि आप अपने वर्चुअल मशीन्स के ऊपर इंटरनेट एक्सेस कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर मेरा सिनेरियो क्या रहेगा कि मेरा जो है जब मैं सबनेट लेवल पे, अ, Network Security Group लगाऊं तो मेरा दोनों को तो ने-, अ, जो है बाय डिफ़ॉल्ट तब भी इंटरनेट रहेगा, लेकिन मैं क्या चाहता हूँ कि मैं एक Network Security Group और लगाऊं सिर्फ डेटाबेस लेवल पे, डेटाबेस के नेटवर्क कार्ड पे, जिस पे मैं, अ, आपका जो है इंटरनेट ब्लॉक कर सकूं। यानी कि मैं चाहता हूं कि Network Security Group लगा सकूं, लगाऊं, लेकिन मेरा डेटाबेस सर्वर पे इंटरनेट नहीं चलना चाहिए, बाकी वेब सर्वर पे मेरा इंटरनेट, मेरा इंटरनेट चलना चाहिए। तो गाइज इसके लिए मैं क्या करने वाला हूँ, दो Network Security Group बनाने वाला हूँ। एक मैं लगाने वाला हूँ सबनेट लेवल पे और दूसरा मैं एक और Network Security Group बनाने वाला हूँ, बनाने वाला हूँ जिसको मैं लगाऊंगा डेटाबेस सर्वर के निक कार्ड पे, नेटवर्क इंटरफेस कार्ड पे। ओके, तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। मेरा अभी यहाँ पर नेटवर्किंग में जाके Network Security Group मेरा कहीं भी नहीं लगा है, उसी तरह डेटाबेस सर्वर पे भी नहीं लगा है। ओके, तो मैं एक काम करता हूँ, Network Security Group NSG यहाँ से सर्च करता हूँ और मैं इसको दे देता हूँ नाम, एक Network Security Group लगाता हूँ मैं, इसको मैं वही रिसोर्स ग्रुप में डालूंगा और मैं इसको लिख देता हूँ सबनेट एनएसजी, यानी कि मैं इस Network Security Group को सबनेट लेवल पे लगाने वाला हूँ। तो मैं यहाँ से क्रिएट पे क्लिक करता हूँ। जब तक ये क्रिएट होता है मैं एक काम करता हूँ, ओके ठीक है, पहले इसको क्रिएट होने देते हैं क्योंकि अपने को पोर्ट भी ओपन करना पड़ेगा 3389 का, क्योंकि जैसे कि मैंने लास्ट की वीडियोस में बताया, अगर आप Network Security Group नहीं लगाते हो तो बाय डिफ़ॉल्ट आपका आरडीपी आ जाता है पब्लिक आईपी से। लेकिन इस डेटाबेस सर्वर को मैंने पब्लिक आईपी तो दिया नहीं है, मैं तो अंदर से एक्सेस करूंगा किसके, वेब सर्वर के अंदर से, और जबकि वेब सर्वर को मेरे पब्लिक आईपी है। ओके, तो मेरा Network Security Group बनने दो।
ओके, तो मेरा Network Security Group बन चुका है। अब मैं इसको क्या करता हूँ, सबनेट पे जाता हूँ और मैं इसको सबनेट के साथ एसोसिएट कर देता हूँ। ये मेरा वर्चुअल नेटवर्क था और ये मेरा सबनेट है और इसको करता हूँ ओके। और अगर आप यहाँ पर नेटवर्किंग में देखेंगे तो मेरा Network Security Group अप्लाई हो चुका होगा, यहाँ पर एसोसिएट हो चुका है, ये देखिए। और यहाँ पर आपको बता भी रहा है कि ये सबनेट पे लगा हुआ है, ये सबनेट पे। ओके, तो गाइज मेरा वेब सर्वर का जो है अब मेरा Network Security Group लग चुका है, तो मेरा आरडीपी नहीं आएगा क्योंकि मुझे जैसे कि मैंने लास्ट के वीडियोस में बताया कि मुझे 3389 पोर्ट ओपन करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ से भी ऐड कर सकता हूँ और एनएसजी में इनबाउंड से भी ऐड कर सकता हूँ। ओके, तो चलिए मैं यहाँ पर ऐड करता हूँ source any, destination any, port में करता हूँ 3389, आरडीपी पोर्ट एनी करना है, अलाउ करना है, एक्शन प्रायोरिटी मैं इसको फ़िलहाल 1000 दे देता हूँ और इसको नाम दे देता हूँ एक allow allow RDP. Okay, add पे क्लिक कर देता हूँ और ऐड पे क्लिक करने के बाद ये थोड़ा सा टाइम लेगा रिफ्लेक्ट होने में, रूल अप्लाई होने में। ओके, अभी तो मेरा रूल ओके रूल बन चुका है और यहाँ पर भी मेरा आ जाएगा ये। इसको मैं थोड़ा सा रिफ़्रेश कर लेता हूँ और आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा अलाउ आरडीपी का एनी टू एनी मेरा अलाउ है। ओके, तो चलिए अब ट्राई करके देखते हैं कि आरडीपी आता है कि नहीं आता। ऑब्वियसली आएगा क्योंकि मैंने लास्ट के वीडियोस में भी बताया आपको। ओके, मेरा आरडीपी आ रहा है, तो मैं इसको यहाँ पर कनेक्ट करता हूँ। ठीक है, ये मेरा वेब सर्वर मैंने आरडीपी ले लिया है। ओके, परफेक्ट, ये मेरा आरडीपी आ चुका है। और अगर मुझे डेटाबेस सर्वर का आरडीपी लेना होगा तो ऑब्वियसली मैं प्राइवेट आईपी से लूँगा अपने वेब सर्वर के अंदर से, क्योंकि मैंने इसको पब्लिक आईपी नहीं दिया है। ओके, तो मैं आईपी कॉपी कर लेता हूँ और मैं सर्वर के अंदर जाता हूँ, यहाँ से एमएसटीसी करता हूँ, अपना डेटाबेस सर्वर का आईपी यहाँ पेस्ट करता हूँ। ओके, और इसको कनेक्ट पे क्लिक करता हूँ और इसको कनेक्ट पे क्लिक कर देता हूँ आईडी पासवर्ड डाल के। ओके, तो दोस्तों मेरा जो है ये वेब सर्वर है और उसके अंदर से मैंने प्राइवेट आईपी से लिया है डेटाबेस सर्वर का आरडीपी। ओके, तो अब मैंने जैसे कि सिनेरियो बताया था आपको कि मेरा जो है डेटाबेस सर्वर पे मेरा इंटरनेट नहीं चलना चाहिए। ओके, तो ओके मुझे थोड़ा छोटा करना पड़ेगा ये, ठीक है, परफेक्ट। तो ये मेरा डेटाबेस सर्वर आ गया। मैं यहाँ पर जब चेक करता हूँ, एक बार वेरीफाई कर लेते हैं यहाँ पर। ओके, आपको दिखा देता हूँ मैं होस्ट नेम, ये देखिए ये मेरा डीबी सर्वर दिखा रहा है। ओके, अब मैं यहाँ पर ज़रा एक बार इंटरनेट चेक कर लेता हूँ।
कि मेरा इस पर इंटरनेट चल रहा है कि नहीं चल रहा है। ये देखिए मेरा इंटरनेट चल रहा है, राइट, डेटाबेस सर्वर पे। अब मैं मेरे वेब सर्वर पे चेक करता हूँ, ये मेरा वेब सर्वर है और मैं यहाँ पर गूगल ओपन करता हूँ तो मेरा दोनों जगह अभी इंटरनेट चल रहा है, राइट। लेकिन मेरा कंडीशन क्या है कि क्योंकि डेटाबेस मेरा क्रिटिकल एप्लीकेशन है और मेरा, मैं नहीं चाहता कि मेरा उस पर इंटरनेट एक्सेस हो, ओके। तो इसके लिए दोस्तों मुझे क्या करना है, जैसे कि मैंने आपको ओवरव्यू के वीडियो में बताया था कि आप सबनेट पे भी लगा सकते हो और network security group, NIC card पे भी लगा सकते हो, या तो आप जो है सबनेट पे और नेटवर्क कार्ड दो एनएसजी लगा सकते हो एक वर्चुअल मशीन पे, यानी कि एक आपका सबनेट लेवल पे लग रहा है और एक आपका नेटवर्क निक कार्ड लेवल पे लग रहा है। अब आप जैसे ये डेटाबेस सर्वर देख सकते हो, यहाँ पर मैंने सबनेट लेवल पे लगाया तो देखो इसको यहाँ पर सबनेट लेवल पे लग चुका है। अब मैं क्या चाहता हूँ कि इस नए जो नेटवर्क इंटरफेस है इस पर भी एक और एनएसजी लगाऊं, ओके। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, उसके लिए फिर से एक एनएसजी क्रिएट करता हूँ और एनएसजी पे जाके मैं ऐड पे जाके ऐड पे जाता हूँ। ऐड पे क्लिक करने के बाद रिसोर्स ग्रुप चूज़ करूँगा और यहाँ पर लिख देता हूँ डीबी सर्वर एनएसजी, क्योंकि मैं डेटाबेस सर्वर के लिए बना रहा हूँ। रिव्यू प्लस क्रिएट पे क्लिक करता हूँ और इसके बाद क्रिएट पे क्लिक करता हूँ। तो इसको क्रिएट होने देते हैं, मैं वीडियो को तब तक के लिए पॉज करता हूँ। ओके दोस्तों, तो आई थिंक मेरा जो है ये डिप्लॉयमेंट सक्सीड हो चुका है। ओके, तो मैं गो टू रिसोर्स पे जाता हूँ और ये मेरा डीबी सर्वर का Network Security Group है। अब मैं इसको एसोसिएट कहाँ करता हूँ, नेटवर्क इंटरफेस कार्ड पे। ओके, तो मैं नेटवर्क इंटरफेस पे जाऊँगा, एसोसिएट पे जाऊँगा और यहाँ से मैं डेटाबेस सर्वर का जो मेरा निक कार्ड है उसको सेलेक्ट करके डेटाबेस सर्वर पे अटैच कर दूंगा। ओके, तो इसको एक बार अटैच होने देते हैं, मैं वीडियो को फिर से पॉज करता हूँ। ओके दोस्तों, तो मेरा जो एनएसजी है डेटाबेस सर्वर वाला वो मैंने उसके डेटाबेस सर्वर के निक कार्ड पे लगा दिया है। ओके, तो आप डेटाबेस सर्वर पे जाके वेरीफाई कर लेते हैं, इसको रिफ्रेश मार लेते हैं एक बार और ये देख सक ये देखिए आप, अगर मैं इसको इसको यहाँ राइट हैंड साइड, ओके ठीक है, एक मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो आपको अच्छे से दिखेगा। तो ये मेरा नेटवर्किंग में आप देख सकते हैं कि अब दो दो एनएसजी लगे हुए हैं, राइट। लेकिन अगर मैं वही चीज़ मैं अगर वेब सर्वर पे देखूं, वेब सर्वर पे देखूं, इसको भी रिफ्रेश मार देता हूं, ओके, और मैं वेब सर्वर के नेटवर्किंग में जाऊंगा तो आपको एक ही एनएसजी लगे दिखेगा आपको। क्यों? क्योंकि मैंने जो है ये जो एनएसजी आ रहा है ये सबनेट से फ्लो होके आ रहा है, मैंने इसके नेट कार्ड पे नहीं लगाया है। लेकिन यहाँ पर मुझे एनएसजी सबनेट लेवल का भी दिखा रहा है और ये देखिए नेटवर्क इंटरफेस लेवल पे भी दिखा रहा है, राइट। तो अब मुझे क्या करना है, अब मुझे इंटरनेट ब्लॉक करना है। किस पे करना है मुझे ब्लॉक? मुझे ब्लॉक करना है मेरे डेटाबेस सर्वर पे, वेब सर्वर पे नहीं करना है। तो डेटाबेस सर्वर ब्लॉक करने के लिए क्या किया है मैंने, एक तो आपका जो है सबनेट लेवल से Network Security Group फ्लो क्या आ रहा है, जो रूल्स हैं वो फ्लो क्या आ रहे हैं। दूसरा मैंने इंडिविजुअल इस मशीन के लिए अलग अलग से एनएसजी बनाया है। तो मैं क्या करूँगा, इसके आउटबाउंड पोर्ट पे जाऊँगा और आउटबाउंड में जाके यहाँ पर जो मेरा नेटवर्क इंटरफेस कार्ड पे है अटैच टू नेटवर्क इंटरफेस वाला, ये नेटवर्क इंटरफेस पे जाऊँगा, ऐड आउटबाउंड पोर्ट करूँगा, ओके, आउटबाउंड रूल बनाऊंगा और सोर्स में करूँगा आपका वर्चुअल नेटवर्क, यानी कि जो वर्चुअल नेटवर्क से फ्लो होके आ रहा है, क्योंकि बाय डिफॉल्ट जो है आपका इंटरनेट ओपन रहता है, ओके। अगर आपको इंटरनेट ब्लॉक करना है आपकी वर्चुअल मशीन पे तो वो इंटरनेट कहाँ से आ रहा है, वर्चुअल नेटवर्क से आ रहा है। तो आपको सोर्स वर्चुअल नेटवर्क होना चाहिए, सोर्स पोर्ट रेंज कुछ भी एनी स्टार होगा उसके लिए, स्टार मतलब एनी। डेस्टिनेशन में यहाँ पर क्या आपका सर्विस टैग, ओके। तो सर्विस टैग में मैं क्या चूज करूंगा, destination service tag, service tag internet choose करूंगा और डेस्टिनेशन पोर्ट एनी रखूंगा, यानी कि स्टार। प्रोटोकॉल एनी रहेगा। एक्शन में मैं क्या कहता हूँ, डिनाई, यानी कि मैं क्या कहता हूँ, ये वर्चुअल नेटवर्क से अगर इंटरनेट आए, ये डेस्टिनेशन पे ये इंटरनेट आए कोई भी पोर्ट से, तो मैं उसको डिनाई करना चाहता हूँ। प्रायोरिटी जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में बताया कि आप 100 से 4096 के बीच में आप या 65,000 के बीच में आप कर सकते हो। तो मैं इसको 100 ही रहने देता हूँ फिलहाल, और मैं इसको लिख देता हूँ DB server deny internet, okay, इसको कर देता हूँ और इसको ऐड पे क्लिक कर देता हूँ। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि मैंने सबनेट का जो आउटबाउंड था, सबनेट का जो Network Security Group का आउटबाउंड था, उसके साथ छेड़छाड़ नहीं करी है। मैंने सिर्फ पर्टिकुलर डेटाबेस सर्वर के जो निक कार्ड पे मैंने जो अलग से एनएसजी बनाया है उस पर मैंने ऐड किया है रूल, ओके। तो मैं इसको एक बार फिर से रिफ्रेश कर देता हूँ और जैसे कि मैंने बताया कि रूल होने में थोड़ा सा टाइम लेता है, एक मिनट के आसपास टाइम लेता है। ये मैं आउटबाउंड में जाता हूँ, आउटबाउंड में मेरा नेटवर्क इंटरफेस पे जो एनएसजी लगा है उस पर मैंने डिनाई किया है इंटरनेट को, ओके। तो चलिए अब चलते हैं अपने सर्वर के ऊपर और मैं आपको दिखा देता हूँ। हम्म, ओके, इसको मैं बंद कर देता हूँ एक बार। ये मेरा डेटाबेस सर्वर है, ये डेटाबेस सर्वर है, इसको मिनिमाइज़ कर देता हूँ और ये मेरा वेब सर्वर है, इसको भी ये क्लोज कर देता हूँ, ओके। अब मैं पहले वेब सर्वर पे इंटरनेट टेस्ट करता हूँ। इंटरनेट एक्सप्लोरर खोलूँगा गूगल पे जाता हूँ तो मेरा वेब सर्वर पे गूगल यानी कि इंटरनेट चल रहा है। ओके, अब मैं जाता हूँ अपने डेटाबेस सर्वर पे और यहाँ पर मैं इंटरनेट एक्सप्लोरर ओपन करता हूँ और यहाँ पर मैं गूगल टाइप करता हूँ। तो ये देखिए, ये आप देख सकते हैं कि मेरा जो है अभी डेटाबेस सर्वर पे इंटरनेट नहीं चल रहा है। यानी कि अगर आपका टॉप लेवल से, सबनेट लेवल से अगर Network Security Group फ्लो के रूल्स जो हैं वो फ्लो होते हैं और आपको उस सबनेट में कोई एक वर्चुअल मशीन है उस पर अगर आपको इंटरनेट ब्लॉक करना है तो आप क्या करो, एक अलग से एनएसजी बनाओ और उस एनएसजी को उस सर्वर के नेटवर्क इंटरफेस कार्ड को अटैच कर दो और वहाँ पर आउटबाउंड रूल बना दो, जैसे कि मैंने यहाँ पर आपको बना के दिखाया है कि source virtual network, destination internet और डिनाई होना चाहिए एक्शन। ओके, तो जैसे कि मैंने ओवरव्यू ओवरव्यू के वीडियो में बनाया बताया है कि इनबाउंड और आउटबाउंड क्या करता है कि अभी ये सिनेरियो मैंने क्या इस सिनेरियो में क्या है कि दो एनएसजी लगे हुए हैं, एक आपका सबनेट पे लगा हुआ है और एक एनएसजी एक पर्टिकुलर सर्वर के निक कार्ड पे लगा हुआ है। तो इनबाउंड रूल में क्या हो रहा है कि आपका पहले जो सबनेट लेवल के रूल्स हैं वो अप्लाई हो रहे हैं, उसके बाद आपका उस पर्टिकुलर सर्वर के डेटाबेस के निक कार्ड के एनएसजी पे अप्लाई हो रहा है। उसी तरह आउटबाउंड में आपका उल्टा जाता है। इनबाउंड में क्या होता है, पहले सबनेट वाले रूल अप्लाई होते हैं, फिर नेटवर्क इंटरफेस कार्ड वाले रूल होते हैं। ओके, आउटबाउंड में क्या होता है, रिवर्स होता है, पहले Network Security Group पे जो रूल लगे हुए पहले वहां पर नेटवर्क ट्रैफिक फिल्टर होगा, फिर आपका सबनेट लेवल पे जो एनएसजी लगा हुआ है वहां पर आपका जो ट्रैफिक है वो फिल्टर होगा। ओके, तो गाइज ये था आज के वीडियो में। आपको उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वाकई अच्छा लगा तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना मत भूलिएगा, प्लीज़ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। ओके, तो गाइज़ आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अब अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। So thanks for watching this video.